सलब बड़ा नोकर बनने से अच्छा एक छोटा सा मालिक बन जाओ किसी भी कार्य में अक्सपर्ट बनने का एक और एक मात्रे कही तरीका है हर दिन प्रैक्टिस करना यो दव अई कालाते हैं जीने अपनी जान से ज्यादा जीत प्यारी होती है पहां जैदा हो तो कस्तियां डूब जाते हैं और बमंड जैदा हो तो हस्तियां डूब जाती है बात जाद रहें ग्यान से खतरनाक कोई अथियार नहीं इसे फुल लोड़ करके रखे हमेशा क्योंकि बाबा भीम राव अम्बेटकर जी कि पास सिर्फ और सिर्फ एक हई अत्यारा ता जिससे वो पूरी दुनिया में को अपना लोगाम चागTu है और पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। और उस हत्यार का नाम है इस सिर्फ घ्यान। आज रास्ता बना लिया है तृ कल मंजीर भी मिल जाएगी। हावसलों से भरी या कोशी से एक दिन जरूर रंग लाएगी सपने अवकात से बड़े हैं तो क्या हुआ इसे पूरा करने के लिए हम भी जिद पर रड़े हैं सिर्फ वक्त के बारों से मत बैठे राना किसमत वालों के आथ खाली रह जाते हैं और मेहनत करने वालों के नहीं यदि लोग आपके लच्छ पर हंस नहीं रहे हों तो समझो कि आपका लच्छ बहुत थोटा है आप अपने सरीर को जितना ज्यादा आराम दोगे उतना ही ज्यादा वो मांगेगा और जितना उससे काम दोगे उतना ही ज्यादा वो करेगा तुम्हारे लच्ष क्यालाम अजिस पर भी तुम्हारा ध्यान है वही तुम्हारा सबसे बहा सत्रू है जो मज़ा अपने दम पर सफल बनने में है वो मज़ा करोणों और वो की खांदानी दौलत में भी नहीं है रतन टाटा जी की एक सिख है पैसा तब तक कमाओ तब तक कमाओ सला जब तक की मांगी से मांगी चीश तस्ति ना लगने लगे चाहे वो शमान हो या शामान परिशानी में जो अनुभा और सिख मिलती है वो सिख दुनिया के कोई भी इस्कूल नहीं दे सकता है जिन्दगी मिली है तो खुद बन कर दिखाओ अगर वक्त खराब है तो उसे बदल कर दिखाओ अपना बोज खुद उठाना सिखो दूसरे के वरो से बैठे रहोगे तो कभी तो ठोकर खाओगे ही सब कुछ मिलेगा जब आप किसमत से ज्यादा म्यानत पर विस्वास रखोगे हर कष्ट तुमें संदेश देता है और यहीं संदेश तुमारा जीवन बदल सकता है जो आराम से बैठता है जो कष्ट नहीं उठाता है संदेश की दा जिंदगी में सहड़ распॉण है क्योकि अच्छी चीजों को प्राप्त करने के लिए जिंदगी में lotus कुछ से अच्छी प्राप्त करने के लिए प्रफिनता को तो जेल नहीं पड़ेगा जो जेलेगा वही आगे बढ़ेगा, जो खुन और पसीना एक करके मेनद करेगा, वही आगे बढ़ेगा, जो आराम की जिंदगी जियेगा, जिंदगी में कभी आगे नहीं बढ़ सकता है